पर सर एसबीआई दमदार नतीजे आते हुए दिख रहे हैं स्पेशली अगर आप एनपीएस देखें और प्रोविजनिंग देखें। पहले तो जब फिगर आया प्रोविजनिंग का तो हमें लगा कि हम गलत रीड कर रहे हैं इस नंबर को, पर फिर एक्चुअली रियलाइज़ किया सालाना तौर पर 80 परसेंट की गिरावट है और तिमाही दर तिमाही भी देखें तो प्रोविजनिंग आधी हो गई है इनकी।
<laughs> बिल्कुल। गजब के नंबर्स है और ये एसेट क्वालिटी में सुधार के संकेत दे रहा है। नो डाउट आप ही कह सकते हैं कि मॉरिटोरियम वाला बेनिफिट है, एक्स मॉरिटोरियम किस तरह के नंबर्स होते हैं वो देखना होगा, लेकिन उसके बावजूद किसी भी लिहाज से देखें तो नंबर्स बहुत मजबूत नजर आ रहे हैं।
जी।
आई होप कि एक्स मॉरिटोरियम भी नंबर उतने ही उतने खराब है भी नहीं।
उतना खराब नहीं है सर, मतलब थोड़ा अपटिक है बट उतना खराब नहीं है।
हाँ, लेकिन दूसरे बैंक्स के कंपैरिजन में आप देखें तो इसका एक बड़ा कारण दीप ये भी है कि काफी कुछ प्रोविजनिंग ऑलरेडी ये बैंक्स कर चुके हैं और अब यहाँ से और प्रोविजनिंग करने के लिए गुंजाइश ज्यादा बची नहीं है और जैसे ही आपकी प्रोविजनिंग कम होती है मुनाफे में उसका तुरंत असर आपको नजर आता है, वो आपको एसबीआई में भी दिख रहा है।
जी। जी।
सुपरलेटिव परफॉर्मेंस जिसे कह सकते हैं जो आती हुई दिख रही है। और स्पेशली आप देखिए जब स्टॉक ऑलरेडी 340 पर ट्रेड कर रहा हो और तब ये परफॉर्मेंस और तब भी स्टॉक मजबूती के साथ टिका रहे तो ये अपने आप में कमाल है।
जी।
तो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस। और सबसे बढ़िया बात दीप मुझे इस इन नंबर से जो नजर आती है वो ये इन नंबर्स की इंपॉर्टेंस इस बात को लेकर नहीं कि 340 पर आज एसबीआई ट्रेड कर रहा है तो आज ऊपर हो जाएगा नीचे हो जाएगा या दो परसेंट तीन परसेंट ऊपर नीचे वाला मामला।
जी।
इस रिजल्ट सीजन की सबसे बड़ी खासियत और सबसे बड़ा इंडिकेशन जो आपको मिल रहा है वो इस सीजन के लिए नहीं, आने वाले कई रिजल्ट सीजन के लिए मिल रहा है। अगर यही परफॉर्मेंस एक दो तीन चार क्वार्टर आगे और कंपनियाँ दोहराती जो कि आपको दिखेगा। एक एग्जांपल देता हूं आपको, सुबह सुबह आज हमने थर्मेक्स के मैनेजमेंट से बात की, थर्मेक्स के रिजल्ट आ चुके हैं, थर्मेक्स का स्टॉक लाइए सामने, आपको समझ में आएगा क्या कमेंट्री मैनेजमेंट की। आशीष भंडारी साहब, वो भी भंडारी जी हैं, <laughs> तो उन्होंने जिस तरह की कमेंट्री दी और आप देखिए उसके बाद लोगों को समझ में आया कि उनके कहने का मतलब क्या है।
सर्किट आने की तैयारी में।
जो कॉन्फिडेंस, जो गाइडेंस, आमतौर पर ये जो बढ़िया मिड कैप कंपनियां हैं वो बहुत ज्यादा जोर से बोलती नहीं, you know, आराम से धीमे धीमे कि ठीक है हाँ हम कर रहे हैं अच्छा करेंगे, लेकिन जो कॉन्फिडेंस दिख रहा है वो कॉन्फिडेंस आपको स्टॉक प्राइस में नजर आता है।
जी। जी।
20 परसेंट ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो ये ये सिर्फ एक क्वार्टर वाली बात नहीं है, ये कहानी आगे कई तिमाहियों की है और ये जो फंडामेंटल्स मजबूत होते दिख रहे हैं कंपनियों के, ये बाजार के लिए बहुत फायदे की बात है। तो इसलिए मैं रिजल्ट के पहले चल गया, रिजल्ट के दिन चला गिरा, रिजल्ट के एक दो दिन बाद, वो कहानी नहीं, ये कहानी बड़ी है और इस बड़ी कहानी पर बड़ी पिक्चर पर फोकस करना चाहिए जो कंपनियों के नतीजों से आते दिख रहे हैं।
वो अलग बात है। हम्म।
अल्टीमेटली देखिए वो कहते हैं कि सारे स्टॉक प्राइस मार्केट में जो शेयरों के भाव है वो कंपनियों की कमाई के गुलाम है।
बिल्कुल।
तो अगर कंपनियां कमाएगी तो भाव बढ़ेंगे, आज नहीं तो कल, और कंपनियां कमा रही है तो ये सबसे बड़ा कंफर्ट और कॉन्फिडेंस है इन्वेस्टर्स के लिए।